नमस्कार दोस्तों CDSL share में आज के ट्रेडिंग सेशन में मॉर्निंग में तो हमें एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली थी। पर दोस्तों, जैसे ही ये शेयर अपने ऊपर के लेवल्स पर पहुंचा, उसके बाद यहाँ पर हमें सेलर्स वापस से एक्टिव होते हुए दिखाई दिए थे और इस शेयर में हमें वापस से गिरावट देखने को मिली है। तो चलिए करते हैं CDSL share का टेक्निकल एनालिसिस। अगर हम बात करते हैं इस शेयर में रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, कल भी मैंने आपको कहा था कि 1143 का जो लेवल है, ये लेवल एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, क्योंकि दोस्तों लगातार आप देखो इस शेयर ने इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया है। अगर हम बात करते हैं सपोर्ट की, तो यहाँ पर दोस्तों 1074 का लेवल एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, क्योंकि लगातार ये शेयर इसी लेवल पर सपोर्ट्स ले रहा है। दोस्तों आइए अब हम अप्लाई करते हैं कुछ टेक्निकल इंडिकेटर्स एमएसीडी और आरएसआई, और देखते हैं कि इन इंडिकेटर्स में हमें क्या बदलाव देखने को मिला है। अगर हम सबसे पहले देखते हैं एमएसीडी इंडिकेटर को, तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें एमएसीडी का जो हिस्टोग्राम है, बुलिश हिस्टोग्राम, वो छोटा हुआ दिखाई, छोटा होते हुए दिखाई दिया है। और दोस्तों यहाँ पर अभी हमें एमएसीडी में एक बेरिश क्रॉसओवर देखने को मिल सकता है और ये एक बहुत ही बुरी बात है। आरएसआई भी आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें थोड़ा सा वीक होते हुए दिखाई दिया है। तो हम कह सकते हैं कि आज के ट्रेडिंग सेशन में दोनों टेक्निकल इंडिकेटर बेरिश होते हुए दिखाई दिए हैं। अगर हम बात करते हैं इस शेयर में ख़रीदारी करने की, तो दोस्तों यहाँ पर मुझे लगता है आपको अभी इस शेयर में ख़रीदारी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों आप देखो इस शेयर में लगातार हमें बेरिश कैंडल जनरेट होते हुए दिखाई दिए हैं। आज तो इस शेयर में सबसे बड़ा बेरिश कैंडल जनरेट होते हुए दिखाई दिया है, तो यहाँ से इस शेयर में गिरावट आने की भी संभावना है। पर दोस्तों अगर ये शेयर 1143 का लेवल ब्रेक कर देगा, ये वाला लेवल, तो इस शेयर में एक अच्छी तेज़ी आ जाएगी। तो आप इस शेयर को तभी बाय करो जब ये शेयर इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग देता है। उसके बाद दोस्तों सबसे पहला टारगेट रहेगा 1179 का लेवल, दूसरा टारगेट रहेगा 1257 का लेवल। पर दोस्तों ये शेयर अगर रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करता और अगर इस शेयर में ये ऐसी गिरावट आती रही तो उसके बाद ये शेयर 1074 तक आ सकता है। और अगर इस शेयर ने एक बार 1074 के नीचे क्लोजिंग दे दी तो उसके बाद इस शेयर में हमें और भयंकर गिरावट देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों अगर आपके पास कोई भी होल्डिंग है तो आप 1075 का 1070 रुपीज़ का क्लोजिंग बेसिस पे स्टॉप लॉस लगा सकते हो, क्योंकि एक बार ये शेयर इसके नीचे गया तो उसके बाद ये शेयर 1015 रुपीज़ तक भी आ सकता है। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो है, इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।